हलो फ्रेंट वेलकम बैक तो दे चैनल मैं हूँ रहो और आप देख रहे हैं टेक्निकलोब और यूटूब तो गाइस अगर आप भी ट्रू वायरलेस एयरबर्ट सर्च कर रहे हैं यानि कि अभी लॉक्डाउन चल रहा है अगर आपको थोड़े कुछ ऐसे वायरलेस एयरबर्ट चीहें जो कि आपके थोड़ा प्राइविसी मिल सकें जहां पर आप इजीली अपने सौंग सुन सकें या जो भी आप करना चाहें और अगर आप ढूंड रहे हैं एक बहुत ही कॉम्पैक्ट और नए डिजाइन और वो भी कम प्राइस के अंदर तो यहां पर लेकर आगया है रेडमी अपने नए एयरबर्ट जिसकी कीमत है उल्ली 1799 रुपे और आप इसे इजीली पर्चेस भी कर सकते हैं और अब ये इं के स्टोर यानि के अफिशल वेब साइट पर उसे पर्चेस कर सकते हैं तो यहां पर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहां पर कुछ में आपको इमेजिस दिखाने वालों की एयरबर्ट कैसे लगते हैं तो गाइस मैं हो रावल और आप देख रहे हैं टेक्निकल अव बनाई गई इस बार यानि कि सबसे पहली बातों में बता दू कि यह रेड्मी एयर डॉट जो पहले आता था उसी की जैसे रेड्मी एयरबर्टS आया है और यह काफी लाइट वेट में बनाया गया है और काफी कॉम्पाक्ट है इस बार इसके अंदर और ब्लैक कर में यह क्योंकि यह design इसका sleek and stylish design है तो मेरे साब से काफी pocket friendly होगा as it is जैसे मैं बताता हूँ हमेशा अपने वीडियो के अंदर तो यहाँ पर 12 hours का playback आपको case मिलेगा जहाँ पर charging case होता है उसका वाँ पर 12 hours का playback मिलेगा और जो earbuds का playback time है वो आपको up to 4 घंटे तक का मिल जाएगा यानि कि साड़े 3 घंटे तक easily आप चला सकते हैं तीन से साड़े 3-4 घंटे में यह आपका earbuds काम करेगा इतना playback आपको इसके अंदर मिलेगा साथी में साथ में सबसे अची बात यह है इसके अंदर इस रेंज के अंदर IPX4 मिल रहा है यानि कि आप योगा फिटनेस या फ्रीक है या exercise करें cycling करें sweating होती है तो IPX4 वहाँ पर यह water sweat splash proof है तो water नहीं splash proof है यह आराम से आप इसको use कर सकते हैं उसके बाद work with voice assistant है और multifunctional buttons है यहां पर साथ में low latency gaming mode है जहां पर आप games के लिए जहां पर sound आता है उसके latency mode को easily change कर सकते हैं उसके अलावा यहां पर आपको यह पूरी तरीके से नया मिलता है काफी अच्छे तरीके से यह अच्छे तरीके से इसके अंदर magnetic का form दिया गया है जहां पर यह ultra light weight में है तो यह मेरे हिसाब से इस range के अंदर काफी अच्छी चीज़ आई है और रही बाद इसके Bluetooth की तो यहां पर 5.0 मिलता है जो की आपको बहुत अच्छी connectivity देता है जिसका जो meter और range होता है वो भी काफी अच्छी होती है क्योंकि यह बनाया है air birds बहुती light weight में और जादा अच्छा है तो gaming board के हिसाब से भी बहुती अच्छा है क्योंकि PUBG वगरे काफी lovers है यहां पर जो खेलते है साथ ही में यहां पर आपको DSP environmental noise cancellation मिलता है जैसा कि यहां पर बताया गया है कि आप एक technology है noise cancellation की और वो कितने हद तक proper way में यहां पर काम करती है वो हमें actually में practically देखने के बाता चलेगा यहां कि जैसा मैंने बताया था JBL का जो CTW100 जो है आप जाकर देख सकते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया था उसके अंदर जो बर्ट्स है वो इतने lightweight और इतनी easily under comfortably fit वहते हैं कि आपको 99% भार की आवस बिल्कुल cut off वहती एकदम तो इतनी cut off है उसके अंदर की easily आप वहां पे sound भार की नहीं सुन सकते तो उसके अंदर noise cancellation नहीं है बट वह एक अच्छी तरीके से proper way वे काम करता है बट इसके अंदर कितना होगा वह हमें आने वाले time पता चल जाए क्यूंकि वह है 4000 का यह सिर्फ 1799 का तो बहुत जादा difference आया था technology के अंदर अला कि चायना आपके जो controlling है वह बहुत अच्छी से हो जाएगी बहुत ही तरीके से यह connect कर जाता है यह बहुत ही चीज़ है आप इसको यूज कर सकते हैं साथी में यहां पर आपको जो battery backup मिलता है में बतायता हूं इसके अंदर आपको 300 mh की बैटरी मिलती है और यहां पर lithium-ion battery लगाए गई है तो सारी चीज़े मिला के यह fully package सस्ता सा बढ़िया आपको और आप लेना चाहें तो मैं जैसे बता सको Amazon से भी ले सकते हैं अगर लिंक होगा description box में डाल दूंगा नहीं होगा तो आप MI की official website से भी जाके purchase कर सकते तो गाइस यह information और updates कैसे लगी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में like करें और कैसा लगा आपको यह वीडियो इसके बारे मैं जरूर लिकेंगा comment box में क्योंकि ऐसे वीडियो और नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहेंगे और मैं आप लोग को नहीं नहीं अपडेट लेकर आता रहूंगा तो गाइस तब तक के लिए थैंकियो फॉर्म टेक्नो क्लब टेक्क्येर